नमस्कार स्टूडेंट्स, एजी केमिस्ट्री चैनल में आपका स्वागत है। पिछले वाले वीडियो में हमने के ओलिनाइट, मोंटमोरिलोनाइट और ई लाइट के बारे में पढ़ा था, जो कि सिलिकेट मृत्तिका है और सिलिकेट मृत्तिका एक इनऑर्गेनिक Soil colloids है। क्योंकि पिछले वाले वीडियो में हमने यह देखा था कि मृदा कॉलाइड्स को दो भागों में बांटा गया है, अकार्बनिक कोलाइड और कार्बनिक कॉलाइड्स। हमने अकार्बनिक कॉलाइड्स को पढ़ा था, जो कि आगे फिर सिलिकेट क्ले व आयरन एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड में बंटा है। हमने सिलिकेट कला को, क्ले को पढ़ा था और सिलिकेट क्ले के तीन जो भाग हैं, के ओलिनाइट, मोंटमोरिलोनाइट और ई लाइट समूह हमने पढ़ा था। आज हम क्या करेंगे, के ओलिनाइट, मोंटमोरिलोनाइट और ई लाइट समूह के अंतर को पढ़ेंगे। उसके बाद हम कार्बनिक कोलाइड को लेंगे और कार्बनिक कोलाइड के अंदर ह्यूमस को पढ़ेंगे। तो चलो शुरू करते हैं के ओलिनाइट, मोंटमोरिलोनाइट और इलाइट में अंतर। इस प्रकार की सारणी आप बना लीजिए, टेबल बना लीजिए। इसके अंदर आप इस पर इस या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर इसको पॉज करके वीडियो को इसको कॉपी में उतार लें। लेकिन सबसे पहले एक बार आप वीडियो देख लेना, वीडियो पूरा देखने के बाद में इसको कॉपी में आपको या नोट्स में उतारने हैं। हेडिंग आपको डालनी है सिलिकेट मृत्तिका खनिज के तुलनात्मक गुण, और इस प्रकार से आप टेबल बना लें, स्केल से इस प्रकार से टेबल बना लें आप। तो शुरू करते हैं। पहला गुण हम बात करेंगे संरचना की। के ओलिनाइट जो समूह होता है उसकी संरचना एक अनुपात एक होती है, जो हमने पढ़ा था, एक एल्यूमिना की परत और एक सिलिका की परत। दूसरा है मोंटमोरिलोनाइट होती है, उसकी संरचना दो अनुपात एक होती है, वो भी फैलाव युक्त। यानी मोंटमोरिलोनाइट समूह के अंदर क्या होता है, जो इकाइयाँ होती है उन इकाइयों के बीच में दूरी ज़्यादा होती है, यानी फैलाव ज़्यादा होता है, जो कि दो अनुपात एक होता है। और ई लाइट के अंदर भी दो अनुपात एक होगा, यहाँ पे एक अनुपात एक नहीं होगा, यहाँ पे होगा दो अनुपात एक, दो अनुपात एक कर लो। और इसका जो फैलाव होगा वो कम होगा, क्यों? क्योंकि इसके बीच में पोटेशियम होता है। पोटेशियम होने के कारण इनकी जो दो इकाइयों के मध्य दूरी होती है वो ई लाइट में कम होती है।
यह था पहला गुण। दूसरे गुण की हम बात करेंगे आकार, जो कि माइक्रोन में दे रखा है। कि ओलेनाइट का आकार होता है 0.1 से 0.5 माइक्रोन। मोंटमोरिलोनाइट का जो आकार होता है वो 0.01 से 1.0 माइक्रोन आकार होता है। इलाइट का होता है one point sorry zero point one से 2.00। आगे है इसकी आकृति। के ओलेनाइट की आकृति होती है षटकोणीय क्रिस्टलीय और मोंटमोरिलोनाइट और इलाइट की आकृति अनियमित होती है, कोई फिक्स इसकी आकृति नहीं होती है, चेंज होती रहती है। हम बात करें अगले गुण की, वो है सहसंजन, सुघट्यता और फैलाव एवं सिकुड़न। इसके बारे में मैंने Soil colloids part-1 में बता दिया था, अगर आपने वो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख सकते हो, पार्ट वन और पार्ट टू आप देख सकते हो। अभी चल रहा है Soil colloids part-3। तो जो सहसंजन, सुघट्यता या जो मृदा के अंदर फैलाव सिकुड़न वाला जो होता है वो के ओलेनाइट में तो बहुत ही कम होता है, निम्न होता है, और मोंटमोरिलोनाइट में क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है, और ई लाइट के अंदर क्या होता है, मध्यम होता है। हम बात करें अगले पांचवें गुण की, धनायन विनिमय क्षमता, जो कि सेंटीमोल प्रति केजी में होता है। के ओलेनाइट की धनायन विनिमय क्षमता होती है तीन से पंद्रह सेंटीमोल प्रति केजी। मोंटमोरिलोनाइट की धनायन विनिमय क्षमता होती है साठ से सौ सेंटीमोल प्रति केजी, और ई लाइट की जो धनायन विनिमय क्षमता होती है वो होती है सेंटीमोल प्रति केजी में। यह था धनायन विनिमय क्षमता। अब हम बात करेंगे अगला पॉइंट या अगले गुण की, ऋणायन विनिमय क्षमता। ऋणायन विनिमय क्षमता हमेशा धनायन विनिमय क्षमता की विपरीत होती है। जैसे हमने अभी धनायन विनिमय क्षमता पढ़ी है तो इसमें से सबसे ज़्यादा जो धनायन विनिमय क्षमता होती है वो मोंटमोरिलोनाइट की होती है। मध्यम पर आएगा ई लाइट और सबसे कम होती है के ओलेनाइट की। इसके विपरीत देखो ऋणायन विनिमय क्षमता में क्या होगा, सबसे उच्च यानी जो धनायन विनिमय क्षमता में सबसे कम था वो ऋणायन में सबसे ज़्यादा हो रहा है, और सो जो सबसे ज़्यादा था तो ऋणायन विनिमय क्षमता इसके विरुद्ध उसमें कम होगी, और ऋणायन विनिमय क्षमता ई लाइट के अंदर क्या होगी, मध्यम होगी, क्योंकि धनायन विनिमय क्षमता भी मध्यम है। अब हम बात, बात करेंगे प्रतिस्थापन की। के ओलेनाइट में किसी भी प्रकार का प्रतिस्थापन नहीं होता है, यानी एक आयन दूसरे आयन को प्रतिस्थापन कर, करने को हम क्या कहते हैं, एक, एक आयन दूसरे आयन को उसकी जगह से हटाकर वो खुद वहाँ पे आ जाता है, वो प्रतिस्थापन है। लेकिन के ओलेनाइट में किसी प्रकार का प्रतिस्थापन नहीं होता है। अब देखते हैं मोंटमोरिलोनाइट में। मोंटमोरिलोनाइट में क्या होता है, एल्यूमिना परत में प्रतिस्थापन होता है। किसके द्वारा होता है, मैग्नीशियम और आयरन द्वारा प्रतिस्थापन होता है। उसी प्रकार ई लाइट के अंदर जो सिलिका परत होती है वो प्रतिस्थापित होती है, और किसके द्वारा होती है, एल्यूमिनियम के द्वारा होती है।
ये थे सिलिकेट मृत्तिका या खनिज के तुलनात्मक गुण। यहाँ पे जो सिलिकेट मृता मृत्तिका दे रखा है, मृत्तिका का अर्थ मतलब क्ले भी होता है, इसके जगह सिलिकेट क्ले भी आप लिख सकते हो। अगला हम चलते हैं मृत्तिका खनिज का महत्व है। मृत्तिका या क्ले खनिज का महत्व हम पढ़ेंगे। तो अगला हेडिंग डाल लो आप, मृत्तिका खनिज का महत्व है। हेडिंग डालने के बाद आगे पढ़ते हैं। मर्द मृदा में मृत्तिका एक सक्रिय अवयव है जो कि मृदा की भौतिक व रासायनिक गुणों को प्रभावित करती है। मृत्तिका मृदा की उर्वरता क्षमता को बढ़ाता है। इसके महत्व निम्न है। हम एक एक करके महत्व को पढ़ेंगे पढ़ेंगे। आप इसमें नंबर डाल लेना। शुरू करते हैं। पहला महत्व लिखो, मृदा उर्वरता। मृदा में मृत्तिका की उपस्थिति से पोषक तत्व की प्राप्यता में वृद्धि होती है तथा उर्वरता बढ़ती है। यहाँ पे एक शब्द दे, दे रखा है कि अगर मृदा के अंदर क्ले मिट्टी है तो उससे क्या होगा, पोषक तत्वों की प्राप्यता में वृद्धि होती है। प्राप्यता का मतलब होता है पौधे अन्य मिट्टियों की अपेक्षा पोषक तत्व है अधिक ग्रहण करेंगे। जब अधिक ग्रहण करते हैं तो उससे मृदा की उर्वरता बढ़ती है। अगला है जल धारण क्षमता। मृत्तिका जो होती है या क्ले होती है उसके कारण बहुत ही महीन होते हैं यानी छोटे होते हैं। इसके कारण इनके रंध्र का आकार भी छोटा होता है, जिससे मृदा में जल धारण क्षमता बढ़ती है। यानी जल को मृदा पर अंदर सोखने नहीं देती है ये। इससे जल का निक्षालन कम होता है। निक्षालन का मतलब सोखना, तो कम सोखती है मृदा में तथा जल पौधों को उपलब्ध रहता है। जब मृदा के अंदर ज़्यादा जल सोख के नीचे चलाएगा चले जाएगा, जैसे बालू मिट्टी होती है या दोमट मिट्टी मिट्टी होती है, तो इसमें जल कितना ही डाल दो वो जल्दी से सोख लेगा और नीचे वाले संस्तरों में चला जाता है। लेकिन मृत्तिका के कण छोटे होने के कारण क्या होता है, निक्षालन कम होता है ताकि पौधों को जल उपलब्ध रह सके। ये जल धारण क्षमता हो गई। अगला है धनायन विनिमय क्षमता। मृत्तिका की उपस्थिति से मृदा में धनायन विनिमय क्षमता में वृद्धि होती है, जिससे इसमें उपस्थित आयन मृदा विलयन में घुलकर पौधों को प्राप्त हो जाते हैं। धनायन विनिमय क्षमता से क्या होता है, जो मृदा में आयन होते हैं वो आसानी से मृदा में घुल जाते हैं और घुलने के बाद पौधों को प्राप्त हो जाते हैं, ताकि पौधों की वृद्धि आसानी से हो सके। चौथा हम पढ़ते हैं पोषक तत्वों का अधिशोषण।
पोषक तत्वों का अधिशोषण। इसमें भी आप हेडिंग डाल लीजिए और हेडिंग डालने के बाद इसको लिखो, मृत्तिका के कण सूक्ष्म कण होने के कारण, मृत्तिका के सूक्ष्म कण होने के कारण इनका बाहरी क्षेत्रफल अधिक होता है। इन कणों पर ऋण आवेश होने के कारण ये धनायनों को अधिशोषण करते हैं एवं पौधों को पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। पोषक तत्वों की प्राप्ति किस लिए होगी? क्योंकि इन पे जो आवेश होता है वो कैसा होता है? ऋण आवेश होता है, जिसके कारण ये धनायनों को आकर्षित करेंगे, धनायनों को आकर्षित करेंगे और पौधों को इसमें पोषक तत्व प्राप्त हो जाते हैं। अगली हेडिंग आप डाल लीजिए, पोषक तत्वों के भंडारण में वृद्धि। यहाँ पे पहला, इसमें पहला था पोषक तत्वों का अधिशोषण, यानी अपनी ओर खींचने का काम कर रहा है। इसमें दे रखा है पोषक तत्वों के भंडारण में वृद्धि होती है। इसको पढ़ते हैं, मृत्तिका की सतह पर calcium, magnesium, sodium, ammonium, potassium आदि धनायनों का अधिक अधिशोषण होता है, जिससे पोषक तत्वों के भंडारण में वृद्धि होती है और पौधों की आवश्यकता के अनुसार पौधों को मिल जाता है। अब इसमें सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम जैसे धनायन अधिक अधिशोषित होते हैं मृदा के ऊपर और इनके कारण क्या होता है, इन पोषक तत्वों का भंडारण हो जाता है। इसे पौधे अपनी आवश्यकता के अनुसार ग्रहण कर सकते हैं। अगला है भौतिक दशा में सुधार। भौतिक दशा में सुधार, इसको हेडिंग डाल के लिखो, मृत्तिका के सूक्ष्म कण आपस में मिलकर बड़े कणों का निर्माण करते हैं, जिससे ये मिट्टी को बांधे रखते हैं। इस प्रकार मृदा की भौतिक दशा में सुधार होता है। जब मिट्टी मजबूताई से मिट्टी को बांधे रखती हैं तो इससे क्या होता है, मिट्टी का कटाव नहीं होता और मिट्टी को बांधे हुए रखती है। आगे हम देखते हैं, आगे हम पढ़ेंगे कार्बनिक मृदा colloids, यानी हमारा पिछले वाले पॉइंट में जो ये एक अकार्बनिक colloids है वो हमारा कंप्लीट हो गया है। अकार्बनिक colloids हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम बात करेंगे कार्बनिक colloids की। तो दो नंबर आप हेडिंग डाल लीजिए कार्बनिक colloids की, इसके बारे में हम पढ़ेंगे कार्बनिक मृदा colloids, या इसको ऑर्गेनिक सॉइल colloids भी बोल सकते हैं। दो नंबर हेडिंग डाल लीजिए, एक नंबर कौन सी थी अकार्बनिक, दो नंबर है कार्बनिक मृदा colloids.
देखो, कार्बनिक मृदा colloids क्या है, आपने नाम सुना होगा हुमस। हुमस क्या है? एक पौधे या जीव जंतुओं का जो मृत अवशेष होता है, या उसको बोलते हैं जटिल पदार्थ होता है, वो सड़ने गलने के बाद में एक काले भूरे रंग का जो पदार्थ होता है उसे हुमस बोलते हैं, और हुमस को ही कार्बनिक मृदा colloids कहते हैं। इसको शुरू करते हैं, हेडिंग डाल लो। हुमस को ही कार्बनिक मृदा colloids कहते हैं। हुमस गहरे भूरे या काले रंग का विच्छेदित अक्रिस्टलीय पदार्थ है। अक्रिस्टलीय पदार्थ का मतलब ये कोई चमकदार या ठोस पदार्थ नहीं होता है, ये कोमल मिट्टी जैसा भुरभुरा पदार्थ होता है, अक्रिस्टलीय पदार्थ होता है जो कि जटिल पदार्थों का मिश्रण है। जटिल पदार्थ यहाँ पे क्या होगा? जटिल पदार्थ यहाँ पे जीव जंतुओं के और पौधों के अवशेष हैं। हुमस कणों पर ऋण आवेश होता है। हमने पढ़ा था कि जो मृत्तिका है उस पर भी ऋण आवेश होता है, लेकिन ये उसकी अपेक्षा उस पर अधिक ऋण आवेश होता है, यानी अधिक ऋणायन ये हुमस होता है उसकी अपेक्षा। हुमस कणों पर ऋण आवेश होता है जिससे धनायन विनिमय क्षमता खनिज से भी अधिक होती है। यहाँ खनिज लिखा है, आपको लिखना है मृत्तिका खनिज या क्ले खनिज, क्ले या मृत्तिका खनिज या सिलिकेट मृदा खनिज लिख सकते हो आप। हुमस का निर्माण मुख्यतः कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन तत्वों से ही होता है। हुमस की प्रकृति पीएच मान के आधार पर ही अम्लीय या क्षारीय होती है। अभी हम अकार्बनिक और कार्बनिक मृदा colloids में यानी organic and inorganics soil colloids में अंतर पढ़ेंगे अगले वीडियो में। इसमें आप कार्बनिक मृदा colloids की हेडिंग डालना दो नंबर लेकर और आगे इसको विस्तार से पढ़ेंगे कि कार्बनिक मृदा कोलाइड या हुमस क्या है, किस प्रकार से बनता है, किस क्या इसके क्या लाभ है।